हाल ही में बच्चों द्वारा दूध में मिलाकर पिए जाने वाली हेल्थ ड्रिंक एक तरह से bournvita की सामग्री पर गंभीर सवाल उठाए गए थे। सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर रेवंत हिमतसिंग्‍का ने इसके इंग्रेडिएंट्स पर सवाल उठाए, कहा कि इसमें एक तरह से रंग और चीनी भर है, लेकिन अब सामने आया है कि इसका असर हुआ है। bournvita जैसी बड़ी कंपनी चीनी की मात्रा कम कर रहा है और हेमंत इसे बड़ी जीत बता रहे हैं, तो इसका असर हुआ है। आलोचनाओं का शिकार बनने के बाद bournvita चीनी में करीब 15% की कमी करेगा। आठ महीने पहले एक इन्फ्लुएंसर के जो एक उन्होंने bournvita चॉकलेट हेल्थ ड्रिंक में चीनी से ज़्यादा मात्रा होने पर लोगों का ध्यान खींचा था। पहले bournvita हर 100 ग्राम पाउडर में 37.4 ग्राम चीनी का इस्तेमाल करता था। नई पैकेजिंग के हिसाब से चीनी की मात्रा घटाकर अब 32.2 ग्राम कर दी गई है। ज़्यादा चीनी की तरफ लोगों का ध्यान खींचने वाले इन्फ्लुएंसर रेवंत हिमतसिंग्‍का फूड फार्म है और उन्होंने इसे एक बड़ी जीत बताया और रेवंत हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद रेवंत जुड़ने के लिए, आपको बहुत बधाई। अ, पहले तो आप ये बताइए कि आपने, क्योंकि इतने बरसों से इतना बड़ा जायंट है जो bournvita बनाता है और उसमें आपने चीनी की मात्रा की बात कही कि चीनी भर है और कैरम, कल, कलर है, तो क्यों सोचा आपने और क्या हुआ है, ज़रा ये हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ, सो मुझे वो जंक फूड से मुझे जंक फूड से प्रॉब्लम नहीं है, मुझे वो जंक फूड से प्रॉब्लम है जो अपने आप को हेल्दी बुलाता है। सो bournvita अगर आप देखोगे पैकेजिंग में लिखा रहता है तन की शक्ति, मन की शक्ति, strong bone, strong muscles, immunity support, और बहुत सारे पेरेंट्स इसको अपने बच्चे को दिन में दो बार देते हैं। और एज आप देखें इसमें अबाउट वन थर्ड चीनी रहता है। सो ये उतना हेल्थ ड्रिंक जैसे ये वो बोलते हैं वो हेल्थ ड्रिंक एक्चुअली उतना है नहीं। तो ये मुझे खराब लगा क्योंकि जो बचपन में आदत लगती है हमारे, जब हम बड़े होते हैं हमें वही आदत लॉन्ग, लॉन्ग रन में भी वही रहता है। तो अगर आप बचपन में बच्चे को चीनी का आदत लगा देंगे तो जब वो बड़ा होगा लंच के बाद उसे चीनी खाने का मन होगा, ब्रेकफास्ट में चीनी खाने का मन होगा। तो इसीलिए मैं एक वीडियो बनाया bournvita के अगेंस्ट, वो वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुआ। पेरेंट्स बहुत गुस्सा हुए कि जो वो बचपन से अपने पेरेंट्स को, अपने बच्चे को दे रहे हैं वो एक्चुअली उसमें उतना हेल्दी नहीं है जितना वो हेल्दी समझते थे। bournvita ने मुझे लीगल नोटिस भेजा वीडियो हटाने के लिए और मैंने वीडियो हटाया और फिर बहुत खूब हंगामा हुआ। आम, और एक बड़ा सा डॉक्टर और न्यूट्रिशनिस्ट के बॉडी ने मेरा वीडियो को सपोर्ट किया। उन्होंने बोला कि मेरा वीडियो बिल्कुल साइंटिफिक है। और फिर गवर्नमेंट के चाइल्ड राइट्स बॉडी ने bournvita को नोटिस भेजा वीडियो अपने पैकेजिंग को हटाने के लिए, जो मिसलीडिंग एड्स थे वो हटाने के लिए। तो ये kind of one of probably पहले बार हिस्ट्री में हुआ कि एक सोशल मीडिया वीडियो के कारण गवर्नमेंट के चाइल्ड राइट्स बॉडी ने Bournvita को एक वीडियो, वो एक नोटिस भेजा अपने पैकेजिंग हटाने के लिए। और आप ये अगर हिस्टोरिकली सोचोगे, 1947 में ब्रिटिश ने इंडिया को छोड़ा, 1948 में कैडबरी जो एक ब्रिटिश कंपनी है 1948 में लॉन्च किया बॉर्नवीटा, और 75 इयर्स अब हो गए और 75 इयर्स बाद उन्होंने अपने रेसिपी को बदला। तो ये काफी मतलब डिफिकल्ट चीज है करना। सो I am काफी मैं काफी हैप्पी हूँ और I am I am hoping कि ये चेन रिएक्शन सेट करे और बाकी सब कंपनीज भी अब धीरे धीरे करके अपने थोड़ा प्रोडक्ट सुधारे।
आपने रेवंत ये कैसे सोचा कि इसको चेक करना है, क्योंकि कंज्यूमर प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है और आपने सही कहा कि हेल्थ के नाम पर लोग जो गलत चीज़ें बेचते हैं, हमने हाल में देखा है सरकार सक्रिय हुई है और कदम उठा रही है, तो पहले आपने क्यों सोचा कि इसको चेक करते हैं? ज़रा ये बताइए कैसे आपने चेक करा, थोड़ा ये बताइए।
सो, चेक करना तो मतलब आप खाली पैकेज को घुमाइए, कोई भी चेक कर सकता है। इसमें मैं कुछ एक्सेप्शनल नहीं किया हूँ। कोई भी आप पैकेज देखोगे इसमें फ्रंट ऑफ द पैकेज में मार्केटिंग होता है, बैक ऑफ द पैकेज में सच्चाई होता है। तो बैक ऑफ द पैकेज में न्यूट्रिशन लेबल होता है और इंग्रेडिएंट लिस्ट होता है, जिसमें कंपनीज को फोर्स किया जाता है कि आपको सच्चाई बोलना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप गलत बोल रहे हैं बैक ऑफ द पैकेज में तो कोई भी आदमी लैब टेस्ट के लिए वो प्रोडक्ट को भेज सकता है और लैब रिपोर्ट में फिर आ जाएगा कि वो सच बोल रहे हैं या नहीं। सो, मैं कुछ लैब रिपोर्ट सब नहीं किया, मैं जो बॉर्नवीटा का इंग्रेडिएंट लिस्ट है और न्यूट्रिशन लेबल हो लेबल है वही मैं पढ़ के सुनाया। और काफी शॉकिंग बात है कि भारत में ज्यादातर लोग न्यूट्रिशन लेबल नहीं पढ़ते हैं, और अगर वो फ्रंट ऑफ द पैकेज के हिसाब से खरीदते हैं और अगर वो घुमा के पढ़ते भी हैं तो खाली दो ही चीज चेक करते हैं बैक ऑफ द पैक में, एक होता है एमआरपी और दूसरा होता है एक्सपायरी डेट। एमआरपी और एक्सपायरी डेट के अलावा और कोई कुछ चीज चेक नहीं करता। इनफैक्ट एक जोकिंग, एक फनी सा लाइन भी है, the longer the expiry date the sooner we expire, because उसमें ज्यादा प्रिजर्वेटिव्स होता है। अगर कोई प्रोडक्ट में बहुत लंबी एक्सपायरी डेट है तो यूजुअली ये ऑब्वियसली ये जनरलाइजेशन है, इसमें एक्सेप्शंस है, बट हाँ, सो बेसिकली मेरा पॉइंट यही है कि मैं सब लोग को बोलता हूँ आप प्लीज पैकेज को घुमाओ और उसका न्यूट्रिशन लेबल और इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ो, वहीं पर प्रोडक्ट का सच्चाई लिखा हुआ है।
बिल्कुल रेवंत, आपने सही बात की कि लोग एक्सपायरी डेट देखते हैं और प्राइस देखते हैं। हाँ, हम सबसे पहले हम लोग प्राइस देखते हैं कितना सस्ता है। आप क्या और प्रोडक्ट्स पर भी ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि आप अगर हेल्थ से इस तरह से जुड़े हुए हैं और उससे भी, उस पर भी आप ध्यान दे रहे हैं, और क्या आप लोगों से क्या कहना चाहेंगे, आपका मैसेज क्या है लोगों को?
हाँ, सो मैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बात करता हूँ और मेरा इन जनरल एक फिलोसफी है कि लोग यूजुअली जब वो अनहेल्दी प्रोडक्ट्स के बारे में सोचते हैं, वो सोचते हैं सॉफ्ट ड्रिंक्स के बारे में, बर्गर के बारे में, फ्राइज के बारे में और चॉकलेट्स के बारे में। लेकिन ये सब प्रोडक्ट्स हम यूजुअली हफ्ते में एक बार खाते हैं। लेकिन जो दूसरे कैटेगरी में प्रोडक्ट है, जो बिस्किट्स हैं, बिस्किट्स भी चॉकलेट ही है एसेंशियली, बट हम बिस्किट्स को हर रोज खाते हैं और bournvita जैसे प्रोडक्ट्स को हर रोज खाते हैं। तो मैं इन जनरल बोलता हूं कि जो आप प्रोडक्ट्स डेली खाते हैं उस पर ध्यान दो, क्योंकि वही आपको बीमार कर रहे हैं। हाँ, कोल्ड ड्रिंक्स तो खराब है ही, लेकिन सबको पता है कि वो खराब है। ज्यादा प्रॉब्लम है जो प्रोडक्ट्स अपने आप को हेल्दी बुलाती है, जैसे सीरियल्स हो जाते हैं बहुत सारे, बिस्किट्स है ज्यादातर, और जो भी हम चाय के साथ बिस्किट लेते हैं ज्यादातर उसमें खाली चीनी, मैदा, पाम ऑयल होता है। सो, एक अगर आप बोलोगे एक मैसेज भारत के लिए सबसे पहले होगा, कोई भी प्रोडक्ट आप ग्रोसरी स्टोर नेक्स्ट टाइम जाओगे, आप उसका इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ो और उसमें देखो कि एक्चुअली वो प्रोडक्ट में क्या है, और इंग्रेडिएंट लिस्ट ऑर्डर के हिसाब से होता है। जो सबसे पहले आएगा इंग्रेडिएंट लिस्ट में वो सबसे ज्यादा है, जो सेकंड आएगा वो सेकंड मोस्ट है, थर्ड है थर्ड मोस्ट है। तो अगर फर्स्ट थ्री इंग्रेडिएंट्स में शुगर या मैदा या पाम ऑयल है तो वो प्रोडक्ट को जितना अवॉइड करो उतना बेटर है।
बहुत बहुत धन्यवाद। आप युवा हैं और इस तरह से आपने ये लोगों को जागरूक किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वाकई में चीनी की मात्रा हमारे बच्चे कम खाएं तो अब शुरुआत से ही बहुत फ़र्क पड़ता है।